ग्रामिन विकासमंत्री अनरुद सिंग नе कहा कि राज्य सरकार पेंचनरों की 5,000 करोड रुपई की देंदारी की अधाईगी जल्द करेगी शिमला में पेंचनर कल्यान संध की बैठक में उन्होने कहा कि करम चारी और पेंचनर राज्य की रीड है और इनकी मांगों के प्र सरकार बहुत गंबीर है, मुख्यमंतरी बहुत गंबीर है, कि इसको जल से जल जल जो है, निप्टाया जाए, क्यों निप्टाया जाए, क्योंकि उनको भी पता है, कि गरमचारी जो होते हैं, वो एक बजटेट से चलते हैं, एक बजट होता है, पूरी जो नौकरी में वैसे लिए इंपलॉईज कमाता है तो या तो मगान बनाने के उपर खाथ में बच्चे पराने के उपर खाथ में और उनके शादियां देने के ऊपर खाथ में रिटार्मेंट के बाद के पैसा है वहीए उसकी जमां पुझी है और मुंकी मंत्री का दृड़ सअनकल्प है कि जो पि अगले दस वर्षों में हिमाचल को रिण मुक्त करने का लक्ष रखा है महिला वबाल विकास विभाग द्वारा आज से पोशन पक्वाड़ा मनाय जा रहा है इस वर्ष पोशन पक्वाड़े का विशय है सब के लिए पोशन स्वस्त भारत की और बढ़ते कदम प्रदेश में भी पोशन पक्वाड़े के तहट कई जागरुकता कारिकरम शुरू हो गए है और इसी कड़ी में चमबा में एक जागरुकता रैली निकाली गई सहायक आयोग तमनीश चौधरी ने रैली के शुबारंब पर कहा कि सभ्यान के दुरान लोगों को मोटे अनाज के प्रयोग सहित बच्चों में को पोशन उन मोलन को लेकर गते विधियां आयोजित की जाएंगी भारत सरकार के सुजन्य से सोशल एम जस्टिस डिपार्टमेंट जो है वो पोशन पखवाड़े का आयोजन जो है बीस से तीन अपरेल तक कर रहे हैं इसमें जो मोटे अनाज को कप्रयोग प्रोशाइद किया जा रहा है और इसमें से जो मुख्य रूप से महिलाओं और बच्चों में जो कोपोशन पाया जाता है उसको दूर करने के लिए जो भी पग उठाये जाएंगे इसमें मोटे अनाज को प्रोशाइद करके इस कोपोशन को दूर किया जाएगा इधर कुलू में महिला वबालविकास विभागद्वारा गर्भवती माहिलाओं की गोदभराई की रस्म अदा की गई SDM प्रशान सरकैक ने गर्भवती माहिलाओं को बहार भेंट किये हमारे लोकल सुसाइटी में जितने भी अच्छे भोजन हैं जो हेल्थी भोजन हैं उनको प्रमोट किया जाए और इसी उपलक्ष में भारत सरकार ने इस बार जो मोटे अनाज हैं उनको प्रमोट करने का एक उदेशे रखा है और मोटे एनज जैसे हमारे यहां कोद्रा होता है या फिर जौार है इस प्रपगार के जो मोटे एनज है उनको प्रमोट करने का अबजेक्टिव रखका है क्योंकि इन मोटे एनजों में बहुत पोशिण पाया गया है इसके साथ साथ ही इसमें कॉम्पोटे नाजों की कोई रेसिपीज नहीं लेकर आएगा तो उन्हें स्टेट लेवल पे समानित किया जाएगा तो आगरे है अभी महलाओं से पूरे डिस्टिक्ट में की वे मोटे नाज की अलग-लग रेसिपीज अपने घर में बनाएं और उसका एक रेल बनाएं या फेस्बुक पेज पर उसका रेसिपी शेर करें प्रादिश के अनिस्तानों पर भी महला वबाल विकास विभाग द्वारा का इजाकरूकता कारिक्रम आईओ जितके जा रहे हैं जो आने वाले दिनों में भी जारी रहेंगे लोगतंत्र जनता के लिए जनता का और जनता के द्वारा होता है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी 20 सितंबर 2015 को प्रसारित अपने मन की बाद कारिक्रम में लोगतंत्र के विशा में अपने विचार साजा किये और लोगतंत्र की परिभाशा को अनोखे तरीके से परिभाशित किया आईए देखते हैं इस कारिक्रम के कुछ आंश लोगतंत्र में जन शक्ती का अपार महत्वा है मेरे जीवन में एक मुलभुत सोच रही है और उसके कारण जन शक्ती पर मेरा अपार विश्वास रहा है लेकिन मन की बात ने जो समझाया जो जाना जो अनुभव किया उससे मैं कह सकता हूँ कि हम सोचते हैं उससे भी जादा जन शक्ती अपरमपार होती है सनौरा से मीनस मार्ग को राश्टी उच मार्ग बनाने की मांग लेकर हिमाचल किसान सभादवारा पध्यातरा निकाली गई हिमाचल किसान सभागे राज्य अध्याक्ष कुल्दीप सिंग तंवर की अध्याक्षता में एक सबतहा तक चली इस पध्यातरा में किसानों का जथा 26 पंचायतों से होकर गुजरा और 114 किलो मीटर की यात्रा ताय की राजगर के सनौरा में पधियात्रा के समापन अफसर पर आयोजित नुकर सभा में कुल्दीप सिंग तंवर ने कहा कि सनौरा से मिनस मार्क जो 60 वर्ष पूर बन चुका है उसकी दशा बेहत खराब है वर्ष 2016 में केंद्रिय मंत्रो नितिन गटकरी ने प्रदेश में 79 नेशनल हाईवे बनाने की घोशना की थी जिसमें ये मार्क भी शामिल था लेकिन अब तक इस पर कोई अमल नहीं हुआ है जिस स्थानी किसानों को अपनी फसल मंडी तक ले जाने में काफी परिशानी का सा अधान मंत्री और भूतल्व परिवहन मंत्री को भी गया पन्सोपा सिर्मौर के अंदर किसान सभा की शुरुआत से इसमें विभिन जन संगठनों के माधियम से साथ दिनों का 114 किलो मीटर लंबी पधियात्रा सिर्मौर जिला और यहां पर जो तीन ब्लॉक्स हैं वहां पर लोगों का ध्यान अकरशित करने के लिए एक जो पधियात्रा का यहां पर समापन समारो हुआ इसमें एक रैली हुई स्टीम के माधियम से किंद्रिय सरकार को एक ग्यापन भेजा गया इसमें जो मुख्य मुद्दा है कि 1962 में चाइना वार के बाद जो एक रोड की यहां पर शुरुआत हुई थी मिनस्टू सोलन और उसमें लोगों का यहां पर बड़ा भरी योगदान रहा था यहां के किसानों का नौजवानों का और यहां पर जो राजनितिक लोग भी थे मगर उससे आज साट साल के बाद भी आज ये स्थिती है कि इसमें एक फुट भी यह जो सड़क है यह चोड़ी नहीं हुई प्रादेश में परियतन अधो संरचना के विकास पर एशियाई विकास बैंक के सहयोग से 1311 करोड रुपए की राशी खर्च की जाएगी इसे प्रादेश में आने वाले सेलानियों को बहितर सुविधा मिल सकेगी और राजस सरकार परियतन विकास के लिए एशियाई विकास बैंक से इस राशी की सैधानते के स्विक्रिती पराप्त करने में सफल रही है हमेपर जिले में सबसे अधिक 257 करोड कुलू में 239 करोड मंडी में 138 करोड जबकी शिमला जिले में 123 करोड रुपए खर्च कर परियतन विकास करवाया जाएगा इसके अलावा राजसरकार ने हाल ही में अपने बजट प्रस्ताव में कांग्राजिले को परियतन राजधानी की रूप में विक्सित करने के लिए 390 करोड रुपए की राशी की घोशना की है सरकार द्वारा ग्रामीन परियतन को बड़ा हवा देने के उदेश से प्रदेश में परियतन ग्राम भी स्थापित के जाएंगे कोरोना संक्रमन के बाद अब H3N2 इंफ्लूएंजा वायरस का खत्रा बढ़ गया है इसे देखते हुए राजसरकार ने स्वास्त विभाग को अलर्ट रहने के निर्देश दिये हैं कांगरा जिले में भी स्वास्त विभाग द्वारा इस वायरस से ने पटने के लिए दिशा निर्देश जारी किये गए हैं मुख्य चेके साधिकारी डॉक्टर सुशीर शर्मा ने बताया कि इस से बचाव के लिए स्वास्त विभाग के पास परियाफ्त दवाईयां उपलब्ध हैं और स्तिती पर नज़र रखी जा रही है हमने बीमोज और मेडिकल अफसर्स की सबकी इस वायरस के बारे में सेंस्टाइजेशन कर दी है और उनको हमने द्वाईयां भी जो है जो टेमी फ्लू टेबलेट्स होती है और स्टलमा वीर वो हमने उनको अवेलबल करा दी है और उनको इसके लिए दिशा निर्देश जा रही है कि वो हाई लड़ परे कोई भी अगर ऐसा कोई केस लगता है तो वो तुरंथ आपने यहां हमार को बताएं ताकि हम उनका समय पर अलवाज करवाज झाल परे करते हैं झाल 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 झाल